स्पिती की सुकून बरी एक मन्त की राइड के बाद वापस आते ही लाइफ इक्दम से फास्ट होगी थी लॉंच इवेंट्स, बाक टू बाक फ्लाइट्स, बाइक रिव्यूज, नीड़ेड अ ब्रेक तो एक रैंडम प्लान बना और हम निकल गए बैंगलोर के लिए अक्चुली बैंगलोर छोड़ने के लिए पर वो कहानी किसी और व्लोग में बताता हूँ फिलाल यहां से स्टार्ट हो रही थी मॉन्सून रही फॉरेस्ट, ग्रिंडरी, बारिश सब कुछ बहुत रिफ्रेशिंगा था था था, दिस वस दे वन अफ सीएड एक्स्पोराइड अब अब बाइड बाइड वाइड पास है नी तो कल मैं बैंगलोर पहुचके गया रोयल इंफील शोरूम और पिक्ट इस स्क्राम 411 और किसी भी राइड से पहले थार्स के बारे में जानना बहुत रूरूरी होता है यह पिक्ट अब दिब दिपार रोयल इंफील शोरूम और उसके बाद डिरेक्टी में गया शियर्ट शॉपी तो अबिट अबट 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 आप इस तयर रिप एक्सलिक विच अबट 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 यह कंज रूप्स तो इस तार्स इंग पर्फिश्ट निया अब व्याटा मौसम यह इस दिब आम लोग बैंगलाओर से और जो आज की डिस्टिशन है वो रही की मोस्ट पर अबली मसीना गुड़ी तो इसा फॉर्स रहें तमिल लाडू वाववा घर से निकलते ही ऑफ रोड प्लद आती है यह वाली रोड बंगलोर में जब से हम यह नहां पर पहले रहे थे उस टाइम पर भी इसका यह होता था बन रही थी और आज भी अभी वी ऐसे ही बन रही है एक साल बाद बैंगलोर लोटके आया हूँ और अभी इस रूड का वही हाल है अगलोर आने का मेरा सदन प्लान मना तो लास्ट यहर में जुलाई में ही बैंग सब्सक्राइब करने का मज़ा ही कुछ और है इसलिए बैंगलोर में कभी भी राइड करने से पहले कुछ सोचना नहीं पड़ता था कि यह राइड वा कौन से रस्ते से ले जा रही है तो इस राइड पर लोग एक्स्प्लोर करेंगे उटी के आस पास कुछ अनेक्स्प्लोड प्रेसिस और आज की जो डिस्टेशन है वह मसीना गुडी फॉरेस्ट और यह जो रूट है यह रूट भी नॉर्मल रूट नहीं कि इसम्लने प्लॉप्ड कुछ बंदिपूर उठी साइड कहीं भी जाने के लिए बंगलोर से मैसूर होते हुए जाना पड़ता है वह बैंगलोर से मैसूर शाते बहुत सारे स्टे ये जो रास्ते यह पीछे साथगे जाता है फोड़ा बहुत कंट्री साइड के विमिदे है and that is why we chose this route वा बोलते ही क्या प्यारी सी लेक अगई है यह वाँ कiddरी दो है की तरफ निकल जाती है यहां पर कोई भी ट्रेल से लेकर पकड़ लो का हाल से रावम से यहां बोल यह राइड ना थोड़ी सी डाउन दा मेमरी लेन वाली राइड हो रही है यह सब जगे काम लोग इतना घूमते थे थे हम लोग बैंगलोर में थे क्या मस्ट प्यारा सा रस्ता दारा यार इन बैंगलोर के असबास बैस पद्बेस्ट ने इतनी ग्रीली दिखी यह और की फॉरेस्स पर अच्छा गाता है कि कांट्री साइट सिंगे लें रोट के बाद अब हम आ गए में रोट पर एंड जावर दस्त वियू हो रहा है यार मेरे सामने है हो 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 हलकी सी बारिश भी फिलाल बारिश रुक गई है पर यह क्या प्यारी प्यारी बूनने लग रही है स्क्राइम के कॉंसोल पे अड़ मौसम तो यार अलग लेवल हो रख था है अजय को चोटे चोटे से पॉंड जरा वही पूरे भरे हुए इस ताइम पर बहुती सब्रता सो रहे है हलकी हलकी सी बारिश भी योन लग गई है तो बैंगलोर से निकले हुए हम लोग को टूए अफ हार सो चुके है और यहां पर आके रुकिया हम लोग एक चाय ब्रेक के लिए अज एक साल बाद वापस हो रहे है एक साल बाद वापस में इन रोड पर राइड कर रहा हूं बहुत ज़ादा मज़ा रहा है और फिलाल मसीना गुडी यहां से अभी 150 km और चार-पांच घंटे और लगने चीए अगर बहुत ज़ादा बारिश रस्ते में नहीं मिलेगी तो चाय पी लिए अब यहां से निकलते हैं मसीना गुडी के लिए ताले बातल दिख रहते हैं और अब आगई है जोर से एक्दम बारिश बारिश में राइड करने का ज तो निकल लिए थे अब सब कैमरा गेर्स सब कुछ कवर कर लिए जाए अब यहां से जो पीछे सा रस्ता रहा है यह आ रहा था मैसूर में रोड साइड से हम लोग आ रहे हैं इस तरफ से और आके आप में रोड पर करनेक्ट हो गया है और अल अब बारिश बहुत तेज हो यह ने को पॉंसून में राइट करने में बहुत मजा आता है थोड़ा बहुत भीग जाए तो भी चलता है पासाइड में खड़े हो के वेट करने का कोई पाइदा नहीं है कितना ग्रीन दिख रहा है यार क्या मस्क्रीन दिख रहे है कि अब जबर्दस व्यूज और है यार काले बादल इग दो कि अब जान को लगा हुए जान को लगा हुए है तो एक्सिडेंट हुआ है कोई अब जस्तों यह बस रुकी थी वापर लोग एक्सिडेंट के चक्कर है पीछे देखे चलाने जाते हैं कि दूर सामने उतर वह पहाड़ी का देख रही है सब पारिश हो रही है तो मौसम दोयार घतर ना को रखा है बंगलोर में रहने का यहीं पैदा था था बोल रहों कि अभम लोग बंगलोर छोड़ रहें बंगलोर छोड़ ने बहुत पसंद है look at these views क्या प्यारे colors आते हैं और मौन्सून में यह पीछे रोट जा रही है बैंगलोर के असपस किदर भी किसी पी टेस्टेशन पर जाओ छोटी मोटी एसी ट्रेल से जरा सांदर लो एंड वीज़ लांड्सकेप्स अल आप सड़ें चेंज दाते हैं look at these views सामने हलके हलके से mountains पे clouds दिख रहे हैं बारिश तो काफी घतरना काने वाली है यह रही ट्रेल और यह रही अपनी bike और यह व्यू तो बहुत ही जवर्दस्त हो रहे है यार तूरिश स्पॉट बन गया यह गोपाला स्वामी हिल्स मसीना कोडी फोरेस स्टार्ट हो यहा पर क्या कलर्स दिख रहे है यार कितना सुन्दर दिख रहे है यह वाँ स्टेक यूजेश ट्राइबिटेड एरिया बंदीपू टाइगा रिजर्व अहां से जो व्यूज स्टार्ट होगे ना फॉरेस्ट के बहुत ही जबर्दस दिएस तो यहां के फॉरेस्ट में भर के दिखते है बात तब है जब और कुछ दिख जाए ताइगर रिजर्व मे कि अब भाई साब काफी सारे वीडियो देखे है मैंने जब एलिफेंट जुड़ा लेते हैं लोगों को तो मैं जाए यहां पर रुकना पूरे जंगल में लुड़ी नहीं है फो मॉन्सून का टाइम है शाए इसलिए जाब आनिमल्स देख रहे हैं तो मैं काफी सारे डियर पर एक एलिफेंट देख गया है एलिफेंट भी हर वार नहीं दिखते है वेलकम टू बंदी पूरा ओफिशल जो बस्टॉप है यहां से जाती है जंगल सफारी यह दो सारे डियर साके पानी पिरे हैं अब बादा मॉन्सून होता है बेस सीजन स्वारे से जब अगरे आने क जंगल में मोर राचा किसने देखा हम नहीं देखा नास तो नहीं रहे भी पहल रहे है ओ भाई ओ हो रोड टॉस्किंग अरे भाई होन कम राता है यहार मोर क्रॉस कर रहे है रोड उस पर होन बेजा रहे है बगा दी यह उसको अर तीन पीकोग दिख गया बता आज तक कभी ने देखे इतनी ट्रिप्स में पीकोग डियर एलिफेंट सब दिख गया है और क्या भाई सफारी का बता कर लिया जा है मतलब पर सब रोड पी जा रहे है सफारी क्या दरुवत है जब यह सब रोड पर दिख जा रहे है तो अधर थोड़ा ही ताइगर भी गुम रहा हुग है चौथा पिकोग वाव प्रताई सब क्या चल रहा है जीवन में ते करनाटका तामिलाडू का बॉडर है ओ पिकोग एक और कितने पिकोग दिख गया रज निलगिरी डिस्टिक्ट बोड यहां से तामिलाडू बड़ा स्टार्ट हो रहा है यह जो अच्छार बन्दर बन्दर वे टड्रक उड़ा जड़ा और इसके जस्ट पहले चेक्पोश आ करनाटका वहला वहां पर करनाटका बड़र एंड़ोता है अट आ अटे आप बड़ू जों मुदूमलाई टाइगा रिजर्व बलकम्सियों इस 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 बोस्त ब्यूटिफुल इस्टेट बॉर्डर आई थिंक करनाटिका तमिल लडू वो वी फोरेस्ट विजब के अंदर से वा यह दो कर भी को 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 किला रहे है को किला रहे है क्रैक्स किला रहे है वा इस तो पीसफुल यार मस्त आराम से 30-40 की स्पीड में धीमे बॉस चलते जो आए इस वारेस्टें इंडेर इन रहा हा जंगल का राफता और वह भी बारिश में वा इससे बेटर और क्या को बीशन या ओ यार क्या रोडरी यह इस टाने यार बता नी सकता इस टाइम पर कितना अच्छा फील हो रहे हैं अपर बारिश की वैसे पूरी रोड भी चुकी है सब कुज एक दम क्लियर दिख़ा है हलकी हलकी से बुने आ रही है मिटी कुश्वुमारी है वा क्या ट्रांजिशन हुआ ये इस पृति के खाली पहाड और बारन बड़ी वाली वाले लांडसकेप से डारेक्ट करनाडगा के फॉरेस्ट में वोओ यह मुदुमलाई फॉरेस्ट एंज खतम हो रही है स्टेट रस्तादाना उटी के लिए और यहां से हम लोग लेफ लिए मसीना गुडी के लिए मुदुमलाई पानी नहीं देख रहे हैं मॉनसून अग्दम फुल फ्लेजर आचुका यहां पर वैसे भी तो हर दूसरे दिन करनाडगा उस लिस्ट में होता है जो रोज न्यूज में आता रहा है वी रेंफॉल प्रडिक्टेटें इन सेवेन स्टेट्स नाइन स्टेट्स कर करनाडगा जरूर होता है यह दो कितने उपर आवाए लेवल हमें कभी भी नहीं मिला इतना उपर कितनी बारी रास्ता क्रॉस किया हम लोगों ने पुल भी कुछ जैसे लोने कुछ नीचा हुआ है ओ भाई सब लंगूर क्या खरेंगे कुछ लोगों डाला है कि लो ऑफ रो अब अब एक्चुली थोड़ा पता लगेगा नॉर्मली हम लोग बहुता ध्यान देते नहीं है थायर्स मस्ट चल रहे होते हैं तो आहा थायर्स की वेट ग्रिप यार एक्चुली काफी अच्छी है इन फाक्ट जो ब्लॉग आटर है उसकी वरे से ओफ रोड में जो छोट इतना मज़ा है वेको अभी तो लगातार बारिश ही हो रही है और बारिश में जब ये साइड में या बीच में हलकी हलके चोटे लोटे स्टोंस या रेट पड़ी होती है ना उसमें टायर के स्कृड करने के चांसे बहुत जादा होते हैं इलकता ब्रेक मारा हो टायर तुन बारिश बहुत तेज हो गई है यार तो यहां पर मुदुमलाई टाइगर रिजर्व का एरिया खतम हो रहा है तो फॉरेस्ट यह पूरा एक्चुली सेमी फॉरेस्ट है पर बाउंडरी जो आती है ना उसकी वैसे नाम चेंज़वाता है तो इसी फोरेस्ट का जो पार्ट कर नाटका में दाड़स काल्दीपुर टाइका रिजव एड़ पार्ट अमिलादू में दाड़ेस्ट उदू चुप अफॉड लोग इंदी ब्रेस्ट मार्ट को इस ऊचेंग पर बीजरो फॉड दिक और एक बाटल के लोग देख टिख करेजी व्यूंट में जीप सफरी रहेगा और बनना अपर्सका तो मॉर्णिंग में ज्यादा चांस होता है स्पॉर्ट करने का कि इवनिंग में ज्यादा चांस है तो अभी क्या एनिमल स्पॉर्ट हो रहा है इस टाइम पर हाथी और यह सब तो आज दिग गया में को रोड प सब तो आज रोड पर दिग गया चलो ठीक अभी तो हम जाते हैं फिर देखते हैं कल सुबाब मॉर्णिंग करना हुआ तो अरे यह जाने मसीना गुडी में हां से राइट जाते हैं आगे जंगल पड़ता है जहां पर हमने बुग किया है तेरी बत्रेवरे टाइम पर भी ग पूरा एक दम जंगल के बीच वे जाके कितर रहे हैं हां तो क्या व्यू दिख रहा है यार सामने हां इस शालत्स रिजॉर्ट चलो मैं पर्चके अब लोग मसीना गुडी शालत्स रिजॉर्ट सामने है हमारी कॉटेज दिखा दू कॉटेज नहीं है यह सा ग्लास होस चले अंदर यह है चोटा सा रूम जिसमें हम रुखने वाले है नहीं यह है सिटिंग एरिया एंड उपर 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 वाव एंड दिस इस आर बेड्रूम वहां पर लैप्तॉप रखा हुआ है डिरा जाल रहा है और पहर का वियू लुक आइट इस विउ ओ अज मारे क्रीजी चैनल जारा हुआ है यार क्या जबर्दस्क विव्ह जो रहा है आसे विव्हां अभी सबीश है और हमाचल के राइट मेरा एं डिर एंडर खाने के पर इतनी ग्रीन नहीं मेली ती आए है ज् मौसम बहुत ही जबर्दस्त हो रहे ठंड हो रही है भाईया ट्राय कर रहे थे कैमफायर जलने का पर हलकेल किसी बारिश हो रही है तो कैमफायर नहीं जल पा रही है बाइक मैं यहां पर लागे पार्क कर दिया है क्या जबर्दस्त राइड थी आज की and rains and weather made it even more beautiful बहुत in the forest in the forest in the forest and I literally enjoyed every moment of today's ride we are getting very excited, so we were having a day 1 of SEAT Express So this was day 1 end and day 2 or day 3, so stay tuned hopefully you guys enjoy the video, if you like, comments, comment, share all the pictures, but I will see you in the next vlog till then, the road ahead is long and that's very long, keep riding, bye bye I love you all don't forget to hit that subscribe button झाल झाल